नमस्कार जैहिन जैभारत तो आज आप सभी को मैं अपने गाउं की खूबसूरती और इस टाइम पर जो हमारे गाउं में जो हरियाली जो धान की फसल हो रखी है और किस तरो इस टाइम पर यहां खूबसूरती का एक बहुत ही प्यारा आप सभी को अनुभो मिलेगा देखने के तो और और आप सभी को दिखाता हूं cheek one a ओर जासकते हैं कभी भी तो आए और यहां का जो नज़ारा है वह जरूर देखें तो आप सभी को मैं दिखाता हूं ऐहां की सडग के अजो की देखने को मिलती ही आप सभी लोग देख सकते हैं यह जो नीचे से जो खेत हैं वो आगे से आप सभी को यह हमारे जो गाओं के खेत हैं तो यहां से अगर आप सभी को दिख रहा है इस से उधर के साइट और प्लस आपको यहां भी देखने को मिलेगा यह आप सभी को देखने का मिलेगा वो लास्ट कोने अभी तौरी तक यह क्रूंब से यह अगे तो वहां भी हमें लोगों के खियथ चौने इलेके नहीं यहसान भी तो अपना बनेला घ्यां सुद्ट कर देखने यह पूरी धानों की फसल है और यह हम लोगों का रस्ता है और यहां पर यह चोटी मोटी दुकाने हैं और यह पूरी आगे तक यहां से हमारे खेतें श्टार्ट होती हैं लास्ट कोने तक कि अभी यहां का जो नजारा है इस परकार हो रहा है थोड़ा मौसम भी अच्छा है और साउन का महिना भी जाने वाला ही है तो काफी अच्छा मौसम है इस टाइम पर यहां पर बस से आज आप सभी को मैंने थोड़ा बहुत अपने इस गाउं की खुब सुरूती के दर्शन क पर जब काफी अच्छी हर्याली रहती है गाउं की तरफ तो आज की वीडियो में इतना ही और जो हमारा यह लाका पड़ता है उत्राखंड अलमोडा डिस्ट के अंत्रकत सोमिस्वर घाटी के अंदर गती है जो है यहां का यह नजारा आप सभी को देखने को मिलेगा और ब झाल